अगर आपकी वेबसाइट वड़प्रस के अंदर है और आपकी वेबसाइट के कैटेगरी जोपकी है तो आज क्या वड़े स्पेशल आपके लिए क्योंकि मैंने आपके लिए एसी थीम कस्टमाज की है जिसकी स्पीड हंड्रेड्स है बिल्कुल फ्री है और एक वडियोट देखने के बाद आपको ये थीम ृणी फ्री में मिल ज है की तो यह सबके बारे में जानने के लिए और थीम पाने लिए इंदर वीडियो स्टाट करने से पहले सबसे पहले तो आप लाइव डेमो देख लीजे इसके बाद मैं आपको बताऊं का कि आपको यह तरह से यूज़ करने हैं सबसे पहले आपको सामने दिखे देगे यह डिफॉल वर्डप्रेस की वेबसाट है इसके अंदर मैंने किसी भी प्रक है वीडियो के अंदर में आपको यह डिट करना है कि स्टरेस्पराइस करना है जस्ट में आपको आ स्की डूकन दर स्टॉल बटाउंगा कि हिस तरह से अपकी उसरी सांप की विफड गंतर सेट अब करने है और कुशली बार मेंने जब भी लोगर की फिल्ट में धिदिए त दरावलोड करने है और किसे आपकी वेफ़ोड के अंदर आप करने हैं और किसे थोड़ा कस्टेमाईज़ाइशन बताऊंगा वो थीम की लिंक मैंने यहाँ पर दे रखे हैं तो सबसे बहुत मैं आपको इस से डावलोड करके देखांगा इसके बाद हम हमारी वेपड के अंदर अपलोड करेंगे तो सिंपल यहाँ पर लिखा होगा वर्डपर इस जोब थीम और इसके सामने लेखांगा डावलोड ना Search Di產 लेकिन के अगा यहाँ लेकिन मैं आपको यह बताऊंगा के किसी तरह से आपको ऊच्यूजेक्ट वह आपन हो चुका है तो इसके अंदर जो अभी करने हैं वह है वह दीफोल ती the ने तो इस possess करेंगे संभर करेंगे तो सबसे पहले तो आपको जाना पड़ेगा अपर इसके बाद थिम पे और वहाँ जाके सिंपल आपको एड़ न्यू पर क्लिक करना है अब देखें यहां से डारिक लिए आपको इसे अपलोड करना क्योंकि यह थिम की साइज बहुत ही कम है और इसी जो इसका यहीं रिजर ह यह थिम को यहां पर सिलेक करना है और इंस्टोल पर क्लिक करना है तो थिम आपके विफट के अंदर सक्सेस्पूल हो जागी इसके बाद सिंपल आपको इसे एक्टिव करना है तो आपके अंदर यह थिम आपकी विफट के अंदर यह थिम सक्सेस्पूल एक्टिव हो जाग तो simply बिल्कुल free है लेकिन देखिए इसका तो default layout है वो कुछ खास नहीं लेकिन मैंने आपके लिए बहुत ही अच्छी तरह सी इसा करिश्टमाइश किया है तो जैसे आप थेम जो आपकी वेफड के अदर अपलोड करके active करोगे तो आपकी वेफड का layout automatically change हो जाएगा तो जैसे हमने refresh किया तो यहां पर आपको दिखा देगा कि यहां पर automatically हमारा layout हो चुका है कि यहां पर इस बार क्लीक ही लिखा है वहां पर मैंने न्यू विड्व लखा एं और यहां पर मैंने रखा है न्यू टेब और सके अंदर मैंने blank रहा है क्योंकि कहीं बार ऐसा होता कि बहुत इसारे user एक साथ बहुत शारे पोस्ट ओपन करते हैं तो जितनी बार यहाँ पर क्लिक करेंगे इतनी बार निया विंडो ओपन होगा ओर रैट नहीं होगा तो यह आपके लिए बहुत अच्छी बात हो कि इस इसमें आपको बहुत ही ज्यादा प्याश्यू मिलेंगे तो यह हो कि इसके बाद मैं आपको थोड़ा कस्टमाजेशन बताऊंगा कि एक्चुरी आपको इससे किस तरह से यूज़ करना है तो सिंपल है थीम इसके अंदर मैंने बहुत सारा कस्टमाज किया है वह आपके समने जली है दे हैं और यह सब्सक्राइब कर लिए सबकुष मैंने कस्टमाज करके रखाए इसके बाद मैं आपको आपको बता आना पड़ेगा आपके has ART के अंदर और आपको ईसके अदर कुछ कस्टमाजेशन करना है सबसे कि आपको जाना है डिस्पले पे आपको सिलेक करना है कि आप Frank करना है तो देखिए यहां पर उपनी स्कसेस्पोली लोगोई बना कर अप्डूड किया है आप अपर लोगो यहां पर अफ्लोड कर दीजе इसके बाद आपको इसके अंदर आपका फोटर जो क्रेड़ेट जाना है इसके बाद आपको जाना है लेवर के अंदर और यहाँ पर देखिए थिम के खास बात क्या है इसके अंदर आपको डबल साइट बर का ओप्शन मिलता है यह आपके लिए बहुत अच्छी बात हो सकते हैं तो को सेव कर लेते हैं यहाँ पर आपके हम रिफ्रेश करते हैं तो आपको देखा देगे दो साइट बर इससे यहाँ पर आपको डिक्रिस करना या इक्रिस करना आप कर सकतो जैसे कि यहाँ पर मैं आपको देखाता हो देखिए इस तरह से और यहाँ पर हम और भी से डिक्रिस पोस्ट का लेओं वो बड़ा हो जाएगा इसके बाद इसके मुताबिक अगर आपको और भी यहां पर आपको इंक्रेट करना है तो यहां पर आप कर सकते हो जिसके ट्वेंटी रखते देटेटेटी परफेक्ट रहेगा इसके बाद एक साइड़ बार का लेओं फिप्टें करने के बाद यहां पर एक बार रिफ्रेज करके हम सेट करते हैं तो देखेए आपको देखेबार की विट्स ओटोमेटिक यहां पर इंक्रिश होता हैं तो इस तरह सहाब इसके अंदर टू रख सकते हों यह मुझे अमेजिंग लगी और जीनींग भी मेरे फ्रेंड सरकल के अंदर जयूब की वेबसेड है वो लोग यहीं यूज करते हैं और इसके जो इसका ओपनिजर लेने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ कि आपके लिए प्रफेक्क हो सकती है एस फ्रेंडली और एडसेंस फ्रेंडली बाद हम बात करते हैं सिंगल पोस्ट की तो आपको इतना करने की जोब लिश्टिंग करने की तो आपको कमेट करके यह बताना है कि आपको इसके अंदर और क्या क्या जाए और क्या क्या आपको करना है इसके बाद में और भी करके आपको हमारे आर्टिकल कंदर यह थिम बिल्कुल फ्री में प्रोवाड कर दूँगा मैंने आपको बताने के लिए और जो सभी यूजर को प्रोब्ल वा रहा था कि हम जो इसे सेट अब नहीं कर पा रहे थे जो पिछली थी तो इसलिए मैंने वीडियो बने सोटा सा इसके बाद अगर आपको लगता कि इसका आपको कंटेनर साइज दो इंक्रिस करना है तो सिंपल है देखिए कि आपकी कंटेन कीवेट्स ओटोमेटिकली इंक्रिस हो चुके देखिए इसके बाद आप उपने मुताब एक सैट बार को इंक्रिस कर सकते हो तो आपको बताने के लिए मैंने वीडियो बने थे वर्दना मैं आपको डिरेकली आर्टिकल के अंदर ये थिम दियाता तो के लिए ट्राय करूगा कि दूसरा वीडियो बनाऊंगा और मैं आपको इसके अंदर और भी करके ये थिम प्रोड कर दूगा तो बस सिंपल वीडियो यहीं तक था आशरक तो आपको सब कुछ समझ में आग्या होगा थिम डावलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिश हुआ है